तो इस तरह हमने केसी तथा केपी में संबंध ज्ञात कर लिया है। अब हम देखते हैं कि किसी अभिक्रिया के लिए केसी और केपी की गणना किस प्रकार से करते हैं। इसे हम एक उदाहरण के द्वारा समझते हैं। यहाँ पर हमारे पास एक उदाहरण है। हाइड्रोजन के गैसेस हाइड्रोजन के एक मोल गैसेस आयोडीन के एक मोल के साथ क्रिया करते हैं और इसके फलस्वरूप ये गैसेस हाइड्रोजन आयोडाइड के दो मोल बनाते हैं। अब इसके लिए हमें केसी और केपी किस प्रकार से ज्ञात होगा, इसके लिए हमें एक्सप्रेशन प्राप्त करना है। तो यहाँ पर हम लेंगे सबसे पहले इन जो भी अभिकारक और उत्पाद हैं उनकी प्रारंभिक सांद्रता। अब यहाँ पर हम लेंगे कि क्योंकि यहाँ पर हाइड्रोजन गैस और आयोडीन गैस है और ये दिख रहा है संतुलित रासायनिक समीकरण में कि इनके एक एक मोल मिलकर हाइड्रोजन आयोडाइड के दो मोल बनाते हैं। अब मान लीजिए यहाँ पर हम ले लेते हैं हाइड्रोजन गैस की जो प्रारंभिक मोलों की संख्या है वह है ए और इसी तरह से हाइड्रोजन के प्रारंभिक मोलों की संख्या है बी और इस तरह से चूंकि अभिक्रिया अभी प्रारंभ हुई है और इसलिए हमारे पास उत्पादों की के मोलों की संख्या नहीं होगी, इसलिए हम यहाँ पर लेंगे शून्य। इसके पश्चात टी समय के पश्चात जैसे जैसे अभिक्रिया आगे बढ़ती है और उसके बाद जब साम्यावस्था प्राप्त होती है तो दूसरे, क्योंकि जब हमें केसी का मान साम्यावस्था पर जो अभिकारकों और उत्पादों के मोलों का जो मोलर सांद्रण होगा वह ज्ञात करना होगा। तो इस तरह से यहाँ पर हम साम्यावस्था पर अभिकारक तथा उत्पादों के मोलों की संख्या ज्ञात करेंगे। अब मान लीजिए हाइड्रोजन गैस के एक्स मोल साम्यावस्था पर उत्पाद में परिवर्तित होते हैं, तो चूंकि इनका प्रारंभिक मोलों की संख्या ए थी इसलिए साम्यावस्था पर अब इसके मोलों की संख्या हो जाएगी ए माइनस एक्स। इसी तरह से आयोडीन के जो मोलों की संख्या होगी वह साम्यावस्था पर हो जाएगी बी माइनस एक्स। और चूंकि यहाँ पर हमने ए माइनस एक्स और बी माइनस एक्स इसलिए लिया है क्योंकि यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो संतुलित रासायनिक समीकरण है वह दर्शाता है कि जब हाइड्रोजन के एक मोल क्रिया करते हैं तब आयोडीन के भी एक मोल क्रिया करते हैं और इसीलिए यहाँ पर हमने दोनों के मोलों की संख्या को x और x रखा है। इसके पश्चात यहाँ पर दोनों के हाइड्रोजन और आयोडीन गैस के एक एक मोल आपस में क्रिया करते हैं और हाइड्रोजन आयोडाइड के दो मोल बनाते हैं और इस तरह यहाँ पर जो साम्यावस्था पर हाइड्रोजन आयोडाइड के मोलों की संख्या होगी वह हो जाएगी टू एक्स। अब चूंकि हमें केसी का मान निकालना है और द्रव्यानुपाती क्रिया के नियम के अनुसार जब हम केसी निकालते हैं तो हमें अभिकारकों तथा उत्पादों के मोलर सांद्रण की आवश्यकता होती है और हम जानते हैं कि मोलर सांद्रता ज्ञात करने के लिए हमें मोलों की संख्या को आयतन से भाग देना होता है।
अब यहाँ पर इसलिए हमें इन अभिकारकों तथा उत्पादों के आयतन की भी आवश्यकता होगी। मान लीजिए उस कंटेनर का आयतन जिसमें कि ये अभिक्रिया मिक्सचर है, उसका आयतन V litre है, क्योंकि हम जानते हैं कि ये सभी अभिकारक और उत्पाद गैसीय अवस्था में है और गैसीय अवस्था में जो अभिकारक और उत्पाद होंगे तो इनका आयतन वही होगा जो उस कंटेनर का आयतन होगा जिसमें ये रखे गए हैं। तो इस तरह से जब उस कंटेनर का आयतन V आयतन है तो इस तरह से यहाँ पर अब हमें हाइड्रोजन के सक्रिय द्रव्यमान का मान पता हो जाएगा और ये हो जाएगा A minus X by V। इसी तरह से आयोडीन के सक्रिय द्रव्यमान का मान हो जाएगा B minus X by V और इसी तरह से हाइड्रोजन आयोडाइड के सक्रिय द्रव्यमान का मान हो जाएगा टू एक्स बाय we. तो इस तरह से अब सक्रिय द्रव्यमान हमें पता हो गया है और इस, अब इसके आधार पर हम केसी की गणना करेंगे। इस अभिक्रिया के लिए सबसे पहले हम केसी लिखेंगे। केसी is equal to यहाँ पर होगा हाइड्रोजन आयोडाइड के सक्रिय द्रव्यमान की घात दो बटे हाइड्रोजन के सक्रिय द्रव्यमान गुणित आयोडीन का सक्रिय द्रव्यमान। अब यहाँ पर हम इनके सक्रिय द्रव्यमानों के मान रख देंगे। तो इस तरह से Kc is equal to हो जाएगा यहाँ पर, चूंकि हाइड्रोजन आयोडाइड के सक्रिय द्रव्यमान की घात दो है इसलिए हम यहाँ पर दो बार लिख देते हैं two x by V into two x by V divided by हो जाएगा यहाँ पर हाइड्रोजन के सक्रिय द्रव्यमान यानी कि A minus X by V और इसी तरह से इंटू हो जाएगा आयोडीन के सक्रिय द्रव्यमान यानी कि B minus X by V। अब इसको हम कैलकुलेट करेंगे तो हम जानते हैं ऊपर भी वी वी है और नीचे भी दो वी आयतन है। जब ये पक्षांतर होगा तो वी ऊपर चले जाएंगे और दोनों जो चारों वी हैं आपस में कैंसिल हो जाएंगे। तो इसके पश्चात, इसके बाद जो हमारे पास two x into two x है तो दो का दो से गुणा हो जाएगा और उसी तरह से x का x के साथ गुणा हो जाएगा। यहाँ पर हम बता दें कि जो ये x है ये वियोजन की मात्रा है। तो यहाँ पर Kc is equal to हो जाएगा फोर एक्स का square divided by A minus S into B minus X. तो इस तरह से हम Kc की गणना कर सकते हैं। यदि हमारे पास इसकी वैल्यू पता है तो हम उनके मान रखकर इसे ज्ञात कर सकते हैं। अब Kc के आधार पर हमें Kp भी निकालना है और इसके पहले हमने जाना है Kc और Kp में किस प्रकार का संबंध होता है। हम जानते हैं Kp is equal to होता है Kc RT की पावर डेल्टा N और इसलिए सबसे पहले यदि हमें Kc की सहायता से Kp निकालना है तो सबसे पहले डेल्टा N का मान निकालना होगा और हम जानते हैं delta N is equal to होता है उत्पादों के मोलों की संख्या माइनस अभिकारकों के मोलों की संख्या। तो यहाँ पर हम डेल्टा एन जब निकालेंगे तो हम अभिक्रिया को देखकर पता लगा सकते हैं कि उत्पादों के मोलों की संख्या दो है, साथ ही साथ यहाँ पर अभिकारक के मोलों की संख्या भी दो है और इस तरह से डेल्टा एन का मान हो जाएगा जीरो।
इस तरह से अब हम केपी निकाल लेंगे। केपी is equal to हो जाएगा केसी इंटू आर टी की पावर जीरो। तो यहाँ पर हम आ, हम जानते हैं कि जिसके पावर में जीरो लगा होता है उसका मान एक हो जाता है। तो इस तरह से Kp is equal to हो जाएगा Kc के वैल्यू हम यहाँ पर रख देंगे फोर एक्स का square divided by A minus X into B minus X. और चूंकि यहाँ पर आर टी का पावर जीरो है इसलिए वो यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा, उसकी जगह एक आ जाएगा। और इस तरह से हमें Kp की वैल्यू यहाँ पर वही प्राप्त हो रही है जो कि Kc की वैल्यू है, यानी कि इस अभिक्रिया के लिए Kp और Kc के मान एक दूसरे के बराबर होंगे। इसी तरह से हम एक और उदाहरण लेते हैं। यहाँ पर उदाहरण हमने लिया है नाइट्रोजन गैस के एक मोल हाइड्रोजन गैस के तीन मोल के साथ क्रिया करते हैं और अमोनिया गैस के दो मोल बनाते हैं। अब इस अभिक्रिया के लिए भी हम केसी की वैल्यू और केपी की वैल्यू ज्ञात करना सीखेंगे। इस अभिक्रिया के लिए भी हम सबसे पहले मोलों की संख्या ज्ञात करेंगे। तो अभिक्रिया के प्रारंभ में मोलों की संख्या इसके लिए हमने लिया है, मान लीजिए नाइट्रोजन गैस के ए मोल हाइड्रोजन गैस के बी मोल के साथ क्रिया करते हैं और यहाँ पर जो प्रारंभ में चूंकि अमोनिया उत्पाद है और इसलिए उत्पाद की मात्रा हमारे पास होगी शून्य। अब साम्यावस्था पर हम मान लीजिए साम्यावस्था पर नाइट्रोजन के एक्स मोल उत्पाद में परिवर्तित हो जाते हैं, तो यहाँ पर जो शेष मात्रा होगी अब वो हो जाएगी ए माइनस एक्स के। इसी तरह से यहाँ पर अब हाइड्रोजन के मोलों की संख्या मान लीजिए साम्यावस्था पर, क्योंकि हम यहाँ पर देख रहे हैं कि नाइट्रोजन के एक मोल जब क्रिया करते हैं तो उस समय हाइड्रोजन के तीन मोल क्रिया करते हैं, इसलिए यहाँ पर जब हमने नाइट्रोजन के एक्स मोल लिया है, वियोजन की मात्रा ये जो वियोजित होकर उत्पाद में परिवर्तित होते हैं, तो उसी समय हाइड्रोजन के तीन एक्स मोल उत्पाद में परिवर्तित होंगे। तो इस तरह से साम्यावस्था पर जो मोलों की संख्या रह जाएगी वो होगी बी माइनस थ्री एक्स। साथ ही साथ यहाँ पर दोनों अभिकारक मिलकर अमोनिया के दो मोल बनाते हैं और इस तरह से यहाँ पर अमोनिया के मोलों की संख्या हो जाएगी टू एक्स। अब यहाँ पर हमें मोलों की संख्या पता हो गई है, लेकिन हमें यहाँ पर ज्ञात करना है मोलर सांद्रण कंसंट्रेशन या हम कहें एक्टिव मास। तो इसके लिए हमें पुनः इनके आयतन से इनके मोलों की संख्या को भाग देना होगा। तो इस तरह से साम्यावस्था पर नाइट्रोजन के एक्टिव मास या सक्रिय द्रव्यमान का मान हो जाएगा A minus X by V. इसी तरह से हाइड्रोजन के लिए इसका मान हो जाएगा B minus three X by V और इसी तरह से अमोनिया के लिए इसका मान हो जाएगा टू एक्स बाय we. इसके बाद हम केसी निकालेंगे द्रव्यानुपाती क्रिया के नियम से, और यहाँ पर इसके लिए जो हम केसी का समीकरण होगा वो एक एक्सप्रेशन होगा वो इस प्रकार से लिखेंगे।
अमोनिया के सक्रिय द्रव्यमान की घात दो बटे नाइट्रोजन के सक्रिय द्रव्यमान इंटू हाइड्रोजन के सक्रिय द्रव्यमान की घात तीन। और इस जो व्यंजक है, इस व्यंजक में अब हम जो हमने सक्रिय द्रव्यमान ज्ञात किया है उनके मान रखते हैं। तो यहाँ पर K C is equal to हो जाएगा अमोनिया का सक्रिय द्रव्यमान यानी कि टू एक्स बाय we की पावर टू, ये डिवाइडेड बाय हो जाएगा ए माइनस एक्स की डिवाइडेड बाय we, और इसके साथ जो हाइड्रोजन के लिए सक्रिय द्रव्यमान लिखेंगे वो हो जाएंगे B minus three X by V की पावर थ्री। तो इस तरह से अब हम इसको सॉल्व करते हैं। सॉल्व करने के लिए यहाँ पर हम देखेंगे कि देख ऊपर यहाँ पर हमें दो वॉल्यूम के दिख रहे हैं जबकि नीचे फोर है, तो इसमें से नीचे वाले दो कैंसिल हो जाएंगे और जो we to है वो ऊपर आ जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर टू एक्स स्क्वायर है, तो टू एक्स स्क्वायर का जब हम कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास फोर एक्स का स्क्वायर। तो इस तरह से ऊपर हमें मिल गया फोर एक्स का स्क्वायर इंटू we का स्क्वायर और ये डिवाइडेड बाय हो जाएगा A minus X into B minus three X की पावर थ्री। इसके बाद हम निकालते हैं के पी की वैल्यू। तो हम जानते हैं K P is equal to होता है के सी इंटू आर टी का पावर डेल्टा एन। अब यहाँ पर सबसे पहले हम डेल्टा एन की वैल्यू निकालेंगे। यहाँ पर जो मुख्य संतुलित समीकरण है उसमें हम देख सकते हैं कि जो प्रोडक्ट के मोलों की संख्या है वो है दो, जबकि अभिकारक के मोलों की संख्या है चार। तो यहाँ पर two minus four is equal to हो जाएगा माइनस टू, यानी कि यहाँ पर डेल्टा एन की वैल्यू है वह माइनस टू आएगी। तो इसे हम इक्वेशन में रखते हैं और यहाँ पर हमें प्राप्त होगा K P is equal to K C into R T का पावर माइनस टू। और इस तरह से जब हम यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे तो के सी का वैल्यू यहाँ पर लिख देंगे। तो यहाँ पर K P is equal to हो जाएगा के सी की वैल्यू, के सी की वैल्यू यहाँ पर है फोर एक्स का स्क्वायर इंटू we का square divided by A minus X into B minus three X की पावर थ्री इंटू यहाँ पर चूंकि आर टी का पावर दिया हुआ है इसलिए यहाँ पर हो जाएगा आर टी का पावर माइनस टू। तो इस तरह से हमें ये जो इक्वेशन प्राप्त हुआ है इसमें यदि हम इनके आंकिक मान पता हो तो इसके आधार पर हम इनकी वैल्यू के पी और के सी की वैल्यू पता कर सकते हैं। इसी तरह से एक और उदाहरण ले सकते हैं। यहाँ पर ये बहुत ही सरल उदाहरण है जिसमें हम देख रहे हैं कि जो P C L five gases reversible P C L three gases plus C L two gases.
तो यहाँ पर हम भी देखेंगे शुरू में जो अभिक्रिया जब प्रारंभ होगी तो मान लीजिए यहाँ पर पी सी एल फाइव के मोलों की संख्या ए है और यहाँ पर प्रोडक्ट्स के मोलों की संख्या पहले की तरह यहाँ पर शून्य और शून्य होगी। इसके बाद साम्यावस्था पर मान लीजिए पी सी एल फाइव के एक्स मोल जो कि इनकी वियोजन की मात्रा है, ये वियोजित होकर उत्पाद में परिवर्तित होते हैं, तो यहाँ पर इसका मान हो जाएगा ए माइनस एक्स। साथ ही साथ ये पी सी एल थ्री के तथा सी एल टू के एक एक मोल बना रहे हैं, इसका मतलब यहाँ पर पी सी एल थ्री के एक्स मोल होंगे तथा सी एल टू के भी एक्स मोल होंगे। अब पहले की तरह हम यहाँ पर इनके मोलर सांद्रण ज्ञात करेंगे और मोलर सांद्रण के लिए यहाँ पर पी सी एल फाइव का जो मोलर सांद्रण होगा वो हो जाएगा ए माइनस एक्स की घात वी, और इसी तरह से यहाँ पर पी सी एल थ्री के लिए मोलर सांद्रण हो जाएगा एक्स बाई we तथा इसी तरह से सी एल टू के लिए भी मोलर सांद्रण हो जाएगा एक्स बाई we. अब इस, इसे हम इसकी सहायता से हम के, के सी ज्ञात करेंगे। इस अभिक्रिया के लिए के सी होगा पी सी एल थ्री के मोलर सांद्रण इंटू सी एल टू का मोलर सांद्रण डिवाइडेड बाय पी सी एल five का मोलर सांद्रण। अब यहाँ पर हम इनके मोलर सांद्रण रख देंगे, तो मोलर सांद्रण रखने पर यहाँ पर हम ले रहे हैं के सी is equal to हो जाएगा x by V into x by V divided by यहाँ पर ए माइनस एक्स, नीचे होगा पी सी एल फाइव का मोलर सांद्रण यानी कि A minus x by V. तो यहाँ पर हम देखें ऊपर से एक वी और नीचे एक we cancel हो जाएगा और इस तरह से हमारे पास ऊपर जो बच रहे हैं वो है एक्स का स्क्वायर और नीचे जो हमारे पास होगा वो होगा a minus x into V. तो इस तरह से कैलकुलेट करके हम के सी निकाल सकते हैं और इसकी सहायता से हम के पी निकाल लेंगे। तो के पी is equal to हम जानते हैं होता है के सी इंटू आर टी का पावर डेल्टा एन, और इस अभिक्रिया के लिए आप देख सकते हैं डेल्टा एन का मान आएगा two minus one is equal to one, यानी कि आर टी का पावर होगा वन। तो इस तरह से के पी is equal to हो जाएगा, के सी की वैल्यू यहाँ पर हम रख देंगे वो होगी एक्स का square divided by A minus x into V into R T. तो इस तरह से हम किसी भी रासायनिक अभिक्रिया के लिए के सी और के पी की गणना कर सकते हैं। यहाँ पर हमने एक सामान्य मान ए या बी तथा मोलों की या वियोजन की मात्रा को एक्स मानकर वैल्यू प्राप्त की है। यदि हमारे पास इनके आंकिक मान दिए गए हों तो हम उनके आंकिक वैल्यू के सी और के पी के आंकिक मान ज्ञात कर सकते हैं। तो इसके पश्चात हम यहाँ पर कुछ आंकिक उदाहरण हल करते हैं जिससे हमें ये के सी और के पी की गणना करने की जो विधि है वह अच्छी तरह से पता हो जाएगी।
यहाँ पर हमारे पास एक आंकिक उदाहरण है, इसमें दिया हुआ है 500 केल्विन तापमान पर नाइट्रोजन तथा हाइड्रोजन से अमोनिया बनने के दौरान साम्यावस्था पर यहाँ पर सांद्रताएं दी गई हैं नाइट्रोजन, हाइड्रोजन और अमोनिया की, जिसमें कि नाइट्रोजन की सांद्रता है 1.5 point five into ten to the power minus two molar. इसी तरह से हाइड्रोजन की सांद्रता दी गई है 3.0 point zero into ten to the power minus two molar और इसी तरह से अमोनिया की सांद्रता दी गई है, यह है 1.2 point two into ten to the power minus two molar. तो यहाँ पर हमें देख रहे हैं कि मोलर सांद्रता हमारे पास दी हुई है और इसकी सहायता से अब हमें के सी तथा के पी के मान ज्ञात करने हैं। तो यहाँ पर हम सबसे पहले इसका रासायनिक, संतुलित रासायनिक समीकरण लिखेंगे। यहाँ पर हम जानते हैं कि जब नाइट्रोजन के एक मोल क्रिया करते हैं उस समय हाइड्रोजन के तीन मोल क्रिया करते हैं और अमोनिया के दो मोल बनाते हैं। तो इस तरह से समीकरण हमने लिख लिया है और इस और इस समीकरण के लिए अब हम केसी का व्यंजक लिखेंगे और केसी का व्यंजक लिखने के लिए केसी is equal to यहाँ पर हो जाएगा अमोनिया की मोलर सांद्रता की घात दो बटे नाइट्रोजन की मोलर सांद्रता गुणित हाइड्रोजन की मोलर सांद्रता की घात तीन। और इस तरह से अब यहाँ पर चूंकि हम हमारे पास इनके आंकिक मान दिए हुए हैं और वो हम इस समीकरण में रख देंगे। तो यहाँ पर अमोनिया की मोलर सांद्रता दी गई है तो यहाँ पर 1.2 point two into ten to the power minus two का यहाँ पर होल पावर हो जाएगा टू, क्योंकि यहाँ पर अमोनिया की मोलर सांद्रता की घात दो दी गई है। इसी तरह से नीचे हम आ रहे हैं तो यहाँ पर लिखेंगे नाइट्रोजन की मोलर सांद्रता। यहाँ पर नाइट्रोजन की मोलर सांद्रता हमारे पास है 1.5 point five into ten to the power minus two molar, ये हमने लिख दिया है। इसके बाद हमारे पास है हाइड्रोजन की मोलर सांद्रता, यहाँ पर हम लिखेंगे ये हो जाएगा 3.0 point zero into ten to the power minus two का होल पावर हो जाएगा यहाँ पर क्यू थ्री। तो ये इस तरह से अब जब हम इनको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर सॉल्व करने पर हमें जो वैल्यू प्राप्त होती है वो हो जाती है 1.44 divided by four forty point five into ten to the power minus two. अब चूंकि ten to the power minus two ये ऊपर चला जाएगा तो ये धनात्मक हो जाएगा और इस तरह से यहाँ पर और तथा 1.44 को जब हम डिवाइड करेंगे 40.5 से तो हमारे पास जो वैल्यू आएगी वो हो जाएगी 0.0355 into ten to the power four. तो इस तरह से कैलकुलेट करके हम केसी की वैल्यू प्राप्त कर सकते हैं।
इसी तरह से एक और उदाहरण हम लेते हैं और यहाँ पर एक दूसरा समीकरण दिया हुआ है। प्रश्न है 800 केल्विन पर अभिक्रिया N2 plus O2 reversible 2NO के लिए साम्यावस्था सांद्रताएँ हमारे पास दी हुई हैं। ये है N2 का मान दिया हुआ है, ये है 3.0 point zero into ten to the power minus three molar. इसी तरह से ऑक्सीजन का मान दिया हुआ है, यह है four point two into ten to the power minus three molar और इसी तरह से NO की मोलर सांद्रता दी गई है, ये है two point eight into ten to the power minus three molar. अब इन सभी मानों को हम केसी के व्यंजक में रख देंगे तो के सी is equal to हो जाएगा जो संतुलित समीकरण दिया है उसके अनुसार NO की मोलर सांद्रता की घात दो बटे नाइट्रोजन की मोलर सांद्रता गुणित ऑक्सीजन की मोलर सांद्रता। अब यहाँ पर हम इनके वैल्यू रखते हैं तो के सी is equal to हो जाएगा नाइट्रोजन की मोलर सांद्रता यानी कि two point eight into ten to the power minus three और इसका मोलर इसका हो जाएगा होल पावर टू, इसकी घात दो हो जाएगी और नीचे फिर हम लिखेंगे नाइट्रोजन की मोलर सांद्रता जो कि है यहाँ पर 3.0 point zero into ten to the power minus three और इसी तरह से ऑक्सीजन की मोलर सांद्रता ये हो जाएगी 4.2 point two into ten to the power minus three. अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ऊपर प्रोडक्ट के लिए तथा नीचे अभिकारकों के लिए सभी जगह पर यहाँ पर 10 to the power minus three दिया हुआ है और यहाँ पर चूंकि ऊपर जो मोलर सांद्रण है, नाइट्रिक ऑक्साइड का मोलर सांद्रण है, उसके घात दो दी हुई है, यानी कि ऊपर 10 to the power minus three के दो मिलेंगे, इसलिए ये सभी ten to the power minus three को हम आपस में कैंसिल कर देते हैं और इसके पश्चात हमारे पास जो मान रह जाता है वह रह जाता है K C is equal to two point eight की पावर टू और डिवाइडेड बाय 12.6। इसको कैलकुलेट करने पर हमारे पास वैल्यू आएगी seven point eight four into twelve point six और जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो हमारे पास फाइनल वैल्यू जो होगी वह होगी 0.622। यहाँ पर हम इसके लिए कोई भी मात्रक नहीं होगा क्योंकि हम देख रहे हैं कि यहाँ पर जितने भी जो मात्रक हैं मोलर थे वो आपस में कैंसिल हो गए हैं, इसलिए यहाँ पर जो इसका मान होगा केसी का मान वो होगा सिर्फ शून्य दशमलव छः दो दो। इसी तरह से एक और उदाहरण हम लेते हैं। तीसरा जो उदाहरण है वो यहाँ पर दिया हुआ गया है। प्रश्न है साम्यावस्था पर एक साम्य समीकरण यहाँ पर दिया हुआ है और इसमें दिख रहा है कि नाइट्रोसिल क्लोराइड NOCl के दो अणु वियोजित होकर नाइट्रिक ऑक्साइड के दो मोल तथा क्लोरीन के एक मोल देते हैं। इस अभिक्रिया के लिए यहाँ पर तापमान दिया हुआ है। इस अभिक्रिया के लिए एक हजार उनहत्तर केल्विन तापमान पर केसी का वैल्यू भी दिया हुआ है। तो केसी की वैल्यू यहाँ पर दी गई है, ये है 3.75 point seven five into ten to the power minus six. ये केसी की वैल्यू यहाँ पर दी गई है और हमें कहा जा रहा है कि हम केपी की गणना करना है। तो यहाँ पर हम जानते हैं केपी और केसी में किस प्रकार का संबंध होता है, उस इक्वेशन को हम जानते हैं और उसका प्रयोग हम यहाँ पर करेंगे। तो यहाँ पर हम जानते हैं केपी is equal to होता है केसी इंटू आर टी का पावर डेल्टा एन। तो सबसे पहले हम इस अभिक्रिया के लिए डेल्टा एन निकालेंगे। तो यहाँ पर हमें दिख रहा है कि जो डेल्टा एन, हम जानते हैं डेल्टा एन होता है उत्पादों की मोलों की संख्या माइनस अभिकारकों के मोलों की संख्या। यहाँ पर उत्पादों के मोलों की संख्या है दो धन एक यानी कि तीन, और अभिकारकों के मोलों की संख्या है दो। तो इस तरह से हमारे पास डेल्टा एन का मान हो जाएगा एक। और इस तरह से अब इस इक्वेशन के द्वारा हम केपी की गणना कर लेंगे। तो केपी के सूत्र में हम यहाँ पर रख रहे हैं KP is equal to KC का मान हमें दिया हुआ है और ये मान है 3.75 point seven five into ten to power minus six into यहाँ पर आर टी का पावर एक दिया हुआ है और यहाँ पर आर टी का पावर एक है, यानी कि यहाँ पर हमें एक बार आर की वैल्यू रखनी है और एक बार टी की वैल्यू रखनी है। तो आर की वैल्यू हम जानते हैं ये कांस्टेंट है जिसे हम सार्वत्रिक गैस नियतांक कहते हैं और इसकी वैल्यू हम लिखेंगे 0.0831। इसके बाद यहाँ पर तापमान लिखेंगे। तापमान हमारे पास दिया हुआ है केल्विन में एक हजार उनहत्तर केल्विन। इन सबको जब हम कैलकुलेट करते हैं तो हमारे पास केपी की वैल्यू प्राप्त होती है 0.033। तो इस तरह से हम अपने एक्सप्रेशन या केसी और केपी में जो संबंध है उस इक्वेशन की सहायता से यहाँ पर यदि हमें केसी की वैल्यू दी गई है, तापमान दिया गया है, तो हम केपी की गणना कर सकते हैं। तो इसी तरह से हम भिन्न-भिन्न अभिक्रियाओं के लिए केसी की गणना करना, केपी की गणना करना, मोलर सांद्रता पता करना, मोलों की संख्या पता करना, या फिर यदि हमें केसी का मान पता हो तो केपी की गणना करना, इनका कर सकते हैं।